कि आप टी इंडिविज्ट्व रिजिस्ट्ट तो एक तो बात यह पैरलल में हम करेंगे एक कि दो कि और यह तीन कि तीन को हमने पैरलल में लगा है कि और इसके साथ वोल्टेज लगा दिया इन शॉट्ट यह हमारे से पूछ रहा है डेराइब करें रेजिस्टेंस की जो फॉर्मुला उसको डिराइब करें टोटल रेजिस्टेंस इका रैसी प्रोकल इस इकोल टू सम आउफ इंडिविज्व रेजिस्टेंस यह प्रूफ कर और इसमें करेंट जा रहा है तो आई नो वी टोटल वोल्टेज वी इस इकोल टू आई या तो एक हैं वी नो इन पालल कॉम्बिनेशन पालल की कॉम्बिनेशन में वोल्डेज रिमेंट सेम in graphene so what we can do is it to prove it so I can say current will divide I1 I2 I3 current does not remain same so current je ho ga total current i total current i will divide into i1 plus i2 plus i3 or i is equal to v by r v by r1 v by r2 and v by r3 taking v common i will say v cut jayega and 1 by r1 plus 1 by r2 plus 1 by r3 hence proved is this clear net ruling here yeah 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 झाल झाल